नमस्कार दोस्तों, और एक बार मैं फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं pw sarkari exam पे। मैं हूं मोहम्मद आसिम। दोस्तों, पंजाब के एडवोकेट जनरल विनोद घई ने बताया कि नेशनल security एक्ट को इन्वोक कर दिया गया है amritpal singh के खिलाफ। अब ये इंफॉर्मेशन उन्होंने पंजाब हरियाणा की कोर्ट को दिया जब ये कोर्ट एक हेबियस कॉर्पस की पिटीशन सुन रही थी। अब लॉयर जो हैं वारिस पंजाब देके, उन्होंने एक हेबियस कॉर्पस की पिटीशन दायर करी कि भैया अमृतपाल को अरेस्ट कर रखा है इलीगली और डिटेन कर रखा है और प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं। तो जब ये कोर्ट पिटीशन सुन रहा था हेबियस कॉर्पस की, तो ये इंफॉर्मेशन विनोद घई जी ने दी कि भैया हम बहुत रेड कंडक्ट कर रहे हैं, अभी भी पुलिस रेड कंडक्ट कर रही है, काफ़ी कोशिशें करी जा रही है उनको अरेस्ट करने की, लेकिन अभी तक कोई सक्सेस नहीं मिली है। और वारिस पंजाब दे का जो चीफ है ये, ये अभी भी फरार है, ऑन दी रन है। और इसीलिए जो डीएम साहब के ऑर्डर हैं under section 3 clause 2 of the national security act 1980, ये अभी भी हम पूरे नहीं कर पा रहे हैं। तो ये नेशनल security एक्ट होता क्या है, इसके बारे में यहां हमें चर्चा करनी है आज। हमारा मेन कंसर्न ये नेशनल security एक्ट पे होने वाला है। वैसे इसमें अपडेट्स और होते जा रहे हैं, काफ़ी लोग, काफ़ी ये न्यूज़ भी आई है रिसेंटली, अभी आई है कुछ देर पहले की है कि जिस बाइक से amritpal singh फरार हुआ था वो बाइक भी यहाँ पर मिली है पुलिस को, अथॉरिटीज़ को। उसके अलावा ऐसी ही रिपोर्ट्स भी आ रही हैं कि अपना चेहरा बदल बदल के, रूप बदल बदल के amritpal singh की कई फोटोज़ ऐसी ही वायरल हो रही हैं इंटरनेट पे कि उन, उसने अपना रूप बदल बदल के भागा हुआ है, राइट। तो इन सब पे यहाँ पर बात करेंगे, बट मेन हमारा फोकस यहाँ पर रहने वाला है कि नेशनल security एक्ट है क्या, इसके प्रोविजंस को हम समझेंगे, कितना खतरनाक ये एक्ट है। देखिए ये आर्टिकल आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये लिखा हुआ है national security act invoked against Amritpal and aides, मतलब जो उसके और साथी थे, जो उसके असिस्टेंट थे, उनके खिलाफ इन्वोक कर दिया है। What is the national security act and when is it applied? तो हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये पर्टिकुलर हमारा इंफॉर्मेशन। देखिए अब ये एक्ट है क्या। देखिए दोस्तों, ये एक्ट जो है ये 1980 में बना दिया गया था और उसके बाद कई बार इस एक्ट को हमने अमेंड किया हुआ है। क्या सिंपल ऑब्जेक्टिव है इस एक्ट का, एक लाइन में समझ लीजिए। मैं एक वर्ड बताऊंगा पहले, और वो ये कहूंगा कि आपको अगर याद है कि इतिहास में एक एक्ट लाया था अंग्रेजों के द्वारा, कॉलोनियल पीरियड में आया था, जिसको हम रॉलेट एक्ट कहते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल वैसे ही कुछ है, मतलब उस वक्त भी क्या था रॉलेट एक्ट कि भाई बिना किसी चार्जेस के, बिना ट्रायल के इंसान को प्रिजन में डाल दिया जाएगा। वैसे इसकी हिस्ट्री और पुरानी है। 1818 में जब बंगाल रेगुलेशन एक्ट आया था 1818 का, तो वहां पर भी यही पावर सरकार को दी गई थी। उसके 100 साल के बाद 1919 में एक तरह का रॉलेट एक्ट आया, उसी तरह से यहां पर यह एक्ट है national security act. The national security act का क्या ऑब्जेक्टिव है? It empowers the state to detain a person without a formal charge and without trial.
अब आप कहोगे सर बड़ा ही ड्रैकोनियन लॉ है ये। देखिए ये लॉ का और ये कब इंप्लीमेंट किया जाता है, ऐसा नहीं होगा कि बहुत नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में इसको इंप्लीमेंट कर देंगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। तो अगर ये इतना बड़ा पावर दे रहा है स्टेट को कि बिना किसी फॉर्मल चार्ज के हम उस किसी व्यक्ति को डिटेन कर सकते हैं, बिना ट्रायल के उसको डिटेन कर सकते हैं, तो अपने आप में ये बड़ा लॉ है, बड़ा ड्रैकोनियन लॉ है और ये कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेस में अप्लाई होता है। Under the act a person is taken into custody to prevent them from acting in any manner which is prejudicial to the security of the state और for maintenance of the public order. तो दोस्तों ये इसलिए ऐसा किया जाता है कि हमको लगता है कि फला व्यक्ति है, बड़ा खतरनाक है, अगर ये बाहर रहा, ये इसको डिटेन नहीं किया गया तो कुछ भी ऐसा हो सकता है जो कि हमारे देश के security के लिए खतरा है, है ना, जो कि हमारे पब्लिक ऑर्डर के लिए खतरा है, इसलिए उसको डिटेन करने का यहां पर ऑर्डर आता है। अब ये जो ऑर्डर है ये एक तरह का एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर है जिसको डिविजनल कमिश्नर या फिर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डीएम साहब देते हैं, ठीक है। It is an administrative order passed either by the divisional commissioner और द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। आई होप ये बात यहां तक आपको क्लियर हो रही होगी। ऐसा नहीं है कि ये कोई पुलिस का यहां पर स्टेप होता है, ये ऑर्डर दिया जाता है डीएम साहब के द्वारा या डिविजनल कमिश्नर के द्वारा, and not detention ordered by police based on specific allegations for a specific violation of the law. तो ऐसा कुछ नहीं है कोई स्पेशल वायोलेशन किया हो तो ही हम NSA इन्वोक करेंगे। यहां पर बिना किसी, मैंने बताया आपको कि जो नेशनल security एक्ट है वहां बिना किसी फॉर्मल चार्ज के, बिना किसी फॉर्मल चार्ज के विदाउट ट्रायल आपको डिटेन करा जा सकता है। तो ऐसा नहीं है कि पु-, आपने कोई स्पेसिफिक लॉ का वायलेशन किया, पुलिस चार्ज फ्रेम कर रही है तब आपको डिटेन कर रही है, ऐसा नहीं है। This is outrightly an administrative order जिसको डीएम साहब या फिर डिविजनल कमिश्नर यहां पर इसको कह सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं। अब देखिए यहां पर मैं आपको कुछ पॉइंट्स लेके आया हूं, आप इन पॉइंट्स से ये समझ पाएंगे कि कितनी सी-, कितना सीवियर है ये एक्ट। देखिए पहला पॉइंट है कि अगर मान लीजिए पर्सन पुलिस कस्टडी में है, ऑलरेडी पुलिस में पकड़ा हुआ है, कस्टडी में है, उसके बाद भी डीएम चाहे तो उस पर नेशनल security एक्ट इन्वोक कर सकता है। बात समझ में आ रही है? The DM can slap NSA against them. Clear है? दूसरा पॉइंट देखिए, मान लीजिए कोई व्यक्ति है और उसको बेल दे दी गई है ट्रायल कोर्ट के द्वारा, बेल मिल गया यानी निकल लिए, बेल मिल गया, लेकिन उसके बाद भी उस व्यक्ति पे, उस पर्सन पे नेशनल security एक्ट इन्वोक किया जा सकता है, ठीक है ना। They can be immediately detained under the NSA, और NSA अगर इन्वोक हो गया तो उनको डिटेन कर लिया जाएगा, ठीक है। कोई फॉर्मल चार्ज नहीं, ट्रायल कोर्ट से बेल मिल गई है, कोई फॉर्मल चार्ज नहीं, उसके बाद भी डिटेन हो रहे हैं। Third point, if the person has been acquitted by the court, मान लीजिए किसी कोर्ट ने बरी भी कर दिया है पर्सन को, लेकिन अगर लग रहा है कि इस व्यक्ति के बाहर रहते हमारे security ऑफ द कंट्री या फिर हमारा पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब हो सकता है, तो यहां पर NSA इन्वोक किया जा सकता है। The same person can be detained under the NSA और इस व्यक्ति को डिटेन कर लिया जाएगा। नंबर फोर, लॉ जो है, ये जो NSA है, takes away an individual's constitutional right to be produced before the magistrate within 24 hours. Article 22 के अंदर ये प्रोविजन है।
Article 22 of the Indian constitution कि भैया जो राइट दिया है कॉन्स्टिट्यूशन में कि अगर आपको यहां पर अरेस्ट किया गया है तो भाई को जो अक्यूज्ड है उसको पुलिस को प्रोड्यूस करना पड़ेगा 24 घंटे के अंदर, ठीक है ना। The law takes away an individual's constitutional right to be produced before the magistrate within 24 hours, as is the case when the accused is in police custody. जब पुलिस कस्टडी में है तो भी बात समझ में आ रही है, यहां पर क्लियर है। The detained person also does not have the right to move a bail application before the criminal court. तो अगर NSA यहां पर लागू हो गया है तो सब चीजें यहां पर नहीं हो सकती हैं, यहाँ पे इस तरह से इन्वोक हो सकता है। लेकिन मैं आपको पहले थोड़ा सा आर्टिकल 22 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पे भी पढ़ाऊंगा ताकि आप ये समझ पाए कि आर्टिकल 22 के अंदर दोनों चीजें दी गई हैं, राइट भी दिए गए हैं डिटेन पर्सन के, और वहां पर एक एक्सेप्शन भी कार्व आउट किया गया है कि कुछ भी हो जाए अगर प्रिवेंटिव डिटेंशन लागू है आपके ऊपर तो ये राइट्स आपको नहीं मिलेंगे जो आपको 22 के अंदर मिल सकते हैं। मैं आपको पहले 22 पढ़ाता हूं, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। देखिए पहले उससे पहले ये जान लेते हैं कि भाई क्या ग्राउंड्स हैं, किस ग्राउंड्स पे डिटेंशन किया जा सकता है, नेशनल security एक्ट लागू हो सकता है। देखिए पहला, अगर डिफेंस ऑफ india खतरे में है, अगर लगता है कि भाई ये इंसान अगर बाहर रहेगा तो डिफेंस ऑफ india खतरे में होगा। दूसरा, हमारे रिलेशंस किसी फॉरेन पावर से, उस उस वो फॉरेन पावर से हमारे रिलेशंस क्या हो जाएंगे, प्रेजुडिस हो जाएंगे। थर्ड, security ऑफ india खतरे में पड़ जाएगी, या फिर कुछ ऐसे चीज का सप्लाई, कुछ ऐसे एसेंशियल चीजों का सप्लाई या सर्विसेज जो हैम्पर हो सकती है अगर ये व्यक्ति बाहर रहा, तो उस व्यक्ति पे नेशनल security एक्ट इन्वोक करा जा सकता है या कर दिया जाता है। आई होप यार समझ में आ रहे होंगे। NSA can be invoked to prevent a person from acting in any of the prejudicial manner. तो एक तरह का प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ है, है ना। प्रिवेंट, कोई चीज होने से पहले आप उसको प्रिवेंट कर रहे हैं, इसलिए आप उस व्यक्ति को डिटेन कर रहे हैं। I hope the very meaning of the act goes with the, with the things, ठीक है। अब देखिए, individual can be detain without charge for a maximum period of 12 months. अब बिना चार्ज के सर एक सवाल ये आता है कि बिना, अगर आप भाई NSA कह रहा है ना कि कोई चार्ज नहीं लगाना, बिना चार्ज के आप डिटेन कर सकते हो, विदाउट ट्रायल आप डिटेन कर सकते हो, सवाल ये होता है कितने टाइम तक, कितने टाइम तक? तो आंसर है इसका 12 मंथ्स, ठीक है। बिना फॉर्मल चार्ज के, बिना चार्ज के मैक्सिमम 12 मंथ्स तक यहां पर आप उसको डिटेन कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट इज, जो डिटेन पर्सन है यहां पर, जिसको डिटेन कर रखा है, can be held for 10 to 12 days in special circumstances without being told the charges against them. I hope ये बात यहां पर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो रही होगी। अब मैं आर्टिकल 22 पे आता हूं कि आर्टिकल 22 यहां पर कहता क्या है। मैं आपको कुछ पॉइंट्स पढ़वाना चाहता हूं आर्टिकल 22 के। वैसे आप लोग सब इसको जान ही रहे होंगे, but it is important right here to note कि भाई क्या क्या आपको राइट्स हैं। देखिए, protection against arrest and detention in certain cases. Certain cases ऐसे हैं जहां पर आपको प्रोटेक्शन दिया गया है, किससे? अरेस्ट और डिटेंशन से। क्लियर है? देखिए कैसा, no person who is arrested, जो कोई भी व्यक्ति अगर इसको अरेस्ट कर रखा है, शैल बी डिटेन्ड, उसको आप डिटेन नहीं कर सकते कस्टडी में विदाउट बीइंग इन्फॉर्म्ड, बिना उसको इन्फॉर्म किए क्या ग्राउंड्स फॉर सच अरेस्ट। पहला पॉइंट है।
किसी भी व्यक्ति, आर्टिकल 22 क्लॉज 1 कह रहा है कि किसी भी व्यक्ति को आप अरेस्ट नहीं रख सकते, कस्टडी में नहीं रख सकते बिना उसको ग्राउंड्स ऑफ अरेस्ट बताए बिना, ठीक है ना। आपको बताना पड़ेगा कि तुम्हें क्यों अरेस्ट किया गया। Number 2, nor shall be detained denied the right to consult, ना ही इसको आप डिनाई करेंगे, कोई कंसल्ट नहीं कर सकते किसी भी लीगल प्रैक्टिशनर को, and to be defended by a legal practitioner of his choice. ये दो राइट्स यहां पर आर्टिकल 22 क्लॉज 1 के अंदर दिए गए। पहला, आप अरेस्ट नहीं कर सकते बिना उसको ग्राउंड्स ऑफ अरेस्ट बताए, और दूसरा, you can not deny him, आप मना नहीं कर सकते कि आप अपने लीगल प्रैक्टिशनर से सलाह या कंसल्ट या फिर, अ, अपने डिफेंड नहीं कर सकते, मतलब आप डिफेंड करने को मना नहीं कर सकते उसको। ये है आपका 22 क्लॉज 1। नेक्स्ट, एवरी पर्सन, अब हर वो व्यक्ति जिसको अरेस्ट कर रखा है या जिसको डिटेन कर रखा है कस्टडी में, shall be produced before the nearest magistrate within 24 hours of such arrest। और ये जो आवर्स 24 आवर्स है, इसमें ट्रैवलिंग टाइम को एक्सक्लूड कर दिया जाता है। I think this is very, ये बहुत सब लोग जानते हैं इस बात को, ठीक है ना। तो यहां पर एक राइट और दे रखा है कि अगर यहां पर कोई व्यक्ति अरेस्टेड है या डिटेन्ड है कस्टडी में, तो उसको प्रोड्यूस किया जाएगा नियरेस्ट मैजिस्ट्रेट। ये नहीं कि आप कहो कि भाई ये क्राइम तो हुआ था यूपी में, लेकिन जो हमको मिला है व्यक्ति वो हमको मिला है तमिलनाडु में, है ना। तो अब आपको नियरेस्ट, अब आप कहो कि भाई हमको उसको यूपी के मजिस्ट्रेट के पास प्रोड्यूस करने में भैया इतना टाइम लग जाएगा, तो आपको नियरेस्ट मजिस्ट्रेट पे पहले प्रोड्यूस कर देना है, ठीक है ना। Shall be produced before the nearest magistrate within a period of 24 hours of such arrest, और इसमें एक्सक्लूड कर दिया जाएगा वो टाइम जो नेसेसरी है ट्रैवलिंग के लिए। ये भी यहां पर एक राइट दिया हुआ है, ठीक है, बात समझ में आ गया। And no such person shall be detained in custody beyond the set period without the authority of magistrate. और मान लीजिए जो पीरियड दिया हुआ है उसके बियॉन्ड आप उनको अरेस्ट नहीं रख सकते, कस्टडी में नहीं रख सकते, अनटिल अनलेस मजिस्ट्रेट कह दे कि हाँ इनको कस्टडी में रखिए। क्लियर हो गया। अब 22 क्लॉज 3 जो है ये एक्सेप्शन कार्व आउट करता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहां ये बात कही गई है कि कुछ भी लिखा हो क्लॉज 1 और क्लॉज 2 में, आर्टिकल 22 क्लॉज 1, आर्टिकल 22 क्लॉज 2, इनमें जो भी राइट दिए गए हैं ये सारे राइट खत्म हो जाएंगे अगर उसके अगेंस्ट प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ लागू हुआ है तो। लिखा हुआ है nothing in clause 1 and clause 2 shall apply to any person who for the time being is an enemy alien, या तो व्यक्ति एनिमी एलियन हो यानी india के लिए एक तरह से दुश्मन हो वो, और to any person who is arrested और detained under any law providing for preventive detention. तो एक तरह से यहां पर एक एक्सेप्शन कार्व आउट कर दिया गया है कि वैसे तो 22 क्लॉज 1 और 22 क्लॉज 2 यहां पर राइट्स देते हैं उस अरेस्टेड पर्सन को, लेकिन 22 क्लॉज 3 एक एक्सेप्शन कार्व आउट कर देता है कि ये राइट्स उनको नहीं मिलेंगे अगर उनके अगेंस्ट कोई भी ऐसा लॉ लागू है जो प्रिवेंटिव डिटेंशन करता है। आई होप यहां पर ये बात समझ में आपको आ गई होगी, क्लियर है। सो, एक यहां पर आप देखिए क्रूशियल प्रोसीजरल सेफगार्ड यहां पर निकाला गया है, साथ में एक और आर्टिकल 22 क्लॉज 5 के अंदर यहां पर क्या बोला गया है, बोला जा रहा है कि अगर मान लीजिए जितने भी लोग यहां डिटेन्ड हैं, कोई व्यक्ति डिटेन हुआ या मान लीजिए कई सारे व्यक्तियों को डिटेन कर लिया, तो जो भी व्यक्ति यहां डिटेन्ड है, ठीक है, ये कहा गया ना 22 क्लॉज 1 22 क्लॉज 2 अप्लाई नहीं करेगा अगर उसके अगेंस्ट प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ लागू है। तो 22 क्लॉज 5 कह रहा है कि ऐसे केस में क्या होगा, क्या उसको कंसल्ट करने का मौका नहीं मिलेगा? ऐसे केस में क्या होगा, all the detained persons have the right to make an effective representation before an independent advisory board. अब यहां पर एक इंडिपेंडेंट एडवाइजरी बोर्ड की बात आ गई कि यहां पर ये जो व्यक्ति जिसको डिटेन किया गया है, कई सारे व्यक्ति जिनको डिटेन किया गया है, वो क्या कर सकते हैं, वो एक रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं अपना इस एडवाइजरी बोर्ड के सामने। उस एडवाइजरी बोर्ड में जो चेयर होगा, इसमें वैसे तीन लोग होंगे, इस एडवाइजरी बोर्ड में तीन मेंबर्स होंगे, और जो उसका चेयरमैन है, चेयर करेगा इस एडवाइजरी बोर्ड को, वो कौन होगा, वो जज होना चाहिए of the high court, has been a judge, who is or has been a judge, वो या तो जज है या वो था जज। तो which consist of three members, ये एडवाइजरी बोर्ड तीन मेंबर्स से बनी है, and the board is chaired by a member वो who is or has been a judge of the high court, ठीक है ना। तो बोर्ड का चेयर कौन होगा, एक ऐसा मेंबर होगा जो कि है या फिर रह चुका है जज ऑफ द हाई कोर्ट, ठीक है। तो ये चीज है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि मैंने आपको बताया कि जो नेशनल security एक्ट है इसको डीएम साहब लागू करते, मतलब इन्वोक करते हैं, डीएम के ऑर्डर्स हो जाते हैं। मैंने बताया कि कोई ऐसा तो है नहीं कि पुलिस का ये कुछ चार्जेस फ्रेम किए गए तब उसको पुलिस पकड़ रही है। तो डीएम ने क्योंकि यहाँ पर ये पास किया है डिटेंशन का ऑर्डर, इसलिए डीएम को यहाँ पर प्रोटेक्ट किया गया है under under this particular act. तो जो डीएम साहब हैं, the DM who passes the detention order is protected under the act. और ये कहा गया है कि कोई भी कोई भी प्रोसिक्यूशन या किसी प्रकार की लीगल प्रोसीडिंग्स जो हैं वो नहीं हो सकती इस डीएम के अगेंस्ट, ठीक है ना। कोई भी प्रकार की नो प्रोसिक्यूशन और any legal proceedings can be initiated against the official who carries out the order. तो जो भी यहां पर ऑर्डर को कैरी आउट कर रहा है, मतलब डीएम ने तो ऑर्डर दे दिया, उसको प्रोटेक्शन मिला, अब जो भी व्यक्ति डीएम के ऑर्डर्स को यहां पर कैरी आउट कर रहा है, नो प्रोसिक्यूशन और किसी प्रकार की लीगल प्रोसीडिंग्स नहीं हो सकती, इनिशिएट भी नहीं हो सकती अगेंस्ट द पर्सन, उस ऑफिशियल जो इस ऑर्डर को कैरी आउट कर रहा है। इसलिए आप देखिए the writ of habeas corpus यहां पर एक इकलौती रेमेडी बची होती है। क्या आप कहिए भैया इनको प्रोड्यूस किया जाए, है ना, क्योंकि और आर्टिकल 22 का तो काम बचा नहीं, क्योंकि वो तो क्लॉज 3 की वजह से स्ट्राइक आउट हो गया, एक तरीके से खत्म हो गया।
अब क्या रेमेडी बची है? हेबियस हेबियस कॉर्पस की, मतलब to produce the body. Writ है ये, याचिका है, या रिट दायर की गई कि भैया टू प्रोड्यूस द बॉडी, ठीक है, कोर्ट ये ऑर्डर करेगा। तो यहाँ पर हेबियस कॉर्पस की रिट जो है वो अवेलेबल रेमेडी है, जो यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई है ना, available remedy under the constitution against the state's power of taking people into custody under the NSA. अगर NSA में किसी को यहाँ पर रख लिया, अपना धर लिया गया एक तरीके से, तो भैया यही एक यहाँ पर रेमेडी है कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई है। इसीलिए यहाँ पर आप देखिए कि अभी एक हेबियस कॉर्पस की पिटीशन जो मैं आपको स्टार्टिंग ऑफ दिस सेशन बता रहा था कि यहाँ पर फाइल करी गई है इन दिस केस, ठीक है, और पंजाब कोर्ट जो है, पंजाब हरियाणा कोर्ट जो है वो इसी को यहाँ पर सुन रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर टॉप कोर्ट का क्या कहना है? टॉप कोर्ट ये कह रहा है कि भैया ये जो सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे अपने अर्लियर जो केसेस हैं उसमें ये कहा है हेल्ड दैट टू प्रिवेंट। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है बहुत इंपॉर्टेंट, देखिए क्या बोला उसने, क्योंकि देखिए है तो ड्रैकोनियन लॉ, आपने अगर मिसयूज कर लिया तो भाई फिर तो किसी को पकड़ के बैठे हो विदाउट फॉर्मल चार्ज, दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भाई in earlier cases held that to prevent misuse of this potentially dangerous power, ऐसी पावर का मिसयूज होने से रोकने के लिए the law of preventive detention has to be strictly construed, और स्ट्रिक्टली कंस्ट्रू करना है, and meticulous compliance with the procedural safeguards उसके होने चाहिए, मतलब सारा प्रोसीजर जो है वो फॉलो होना चाहिए, तभी आप इसको अप्लाई करिए, ये बोला गया है। वैसे मैं आपको बता दूं और एक चीज़ कि ये जो एडवाइजरी बोर्ड के सामने यहाँ पर जो इसको रिप्रेजेंट करने का राइट होता है, वैसे तो बताऊं अंदर की बातें ये होती हैं कि ज़्यादातर ये देखा गया है कि अगर कोई किसी के ऊपर डिटेंशन लॉ लगा है और वो इस एडवाइजरी बोर्ड के सामने यहाँ पर आ भी गया है तो भी डिटेंशन को अपहेल्ड कर दिया गया कि डिटेंशन ठीक किया गया है, ठीक है। जनरली यहाँ पर ये होता है, पीपल आर स्ट्रिक्ट, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पर ये कुछ घंटे पहले की न्यूज़ है जहाँ पर ये न्यूज़ आई थी कि भाई जो जिस पर्टिकुलर मोटरसाइकिल से amritpal singh यहाँ पर फरार हुआ, भागा था, ठीक है, पुलिस रिकवर कर चुकी है उस मोटरसाइकिल को जिसपे ये amritpal singh या पंजाब वारिस पंजाब दे चीफ जो है वो भागा था। क्लियर है? तो दिस इज इट अभी का अपडेट। होपफुली आपको नेशनल security एक्ट समझ में आ गया होगा। और आपके क्या व्यूज़ हैं यहाँ पर, क्योंकि रिपोर्ट्स ऐसी भी आ रही हैं कि वो अपना चेहरा बदल के, रूप बदल के फरार हो गया है, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नहीं उसको अरेस्ट कर रखा है लेकिन पुलिस अभी बता नहीं रही है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नहीं अरेस्ट नहीं हुआ है, इलीगली डिटेन्ड है। So there are many theories. आपको क्या लगता है डू लेट मी नो। कोई भी इसमें अपडेट होगा मैं आप फिर से लेके आऊँगा। मिलते हैं अपने अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।